देखे स्टुरेंट्स क्लास 10 का आज एक नया वीडियो एप्लिकेशन अक्टेगनोमेट्री हाइट अब डिस्टेंस का एक कोश्चन इंपोडेंट्स इंपोडेंट्स कोश्चन जो सीबी एक्जामस में जरूर जरूर आने की पूरी पूरी समामना है देखे स्टुरेंट्स कोश्चन क्यों सा है पुश्चन है अधा सेड़ोफ टावर इस्टेंडिंग और लेबल ग्रांड इज़ फॉर्ण टू वी ठरीविटर लोंगर वैं अधा संशेक्ट ग्रूर ये ग्रेट्ट ग्रेंट ग्रेट्ट ग्रेटंगर पंदा अधफ दावर देखे इस्टुडेंट कुश्चन बोला है कि जो सेडो टावर की स्टेंडिंग है एक लेवल ग्रॉंड पर इसमें क्या है इस्टुडेंट्स इसमें डाइगराम का बहुत इंपोटेंस होता है तो पहले डाइगराम बनाना दिखती है तो एक सेडो है इसका जो टावर इसकी हैट एच है ओके स्टुडेंट्स अब सेडो के दो एंगल अपनको गेवन है कि 30 एक 60 है तो अंदर वाले एंगल बड़ा होता है बार वाले एंगल छोटा होता है तो सेडो का जो एंगल है 30 डिग्री है 60 डिग्री हो जाता है तो थे 30 मीटर लोंगर हो जाती है तो मुझे जी लेंट एल हो गई जे 90 डिग्री होता है तो मुझे इस हाइड एच को फाइंड कर रहा है वोके स्टुलेंट्स तो इसको नाम देदू एबी सी और डी है अब लेते हैं ट्राइंगल एपी से ट्राइंगल डिप्राइंगल एटर अंगे सब्सक्राइब कर दिया है अब क्रॉस मुल्टिप्लाइब कर दिया है रूट थिरी एच इक्वाल टू थर्टी पिलस एच की वेल्यू पूट कर दी एच की वेल्यू एपनी एच इच की जगे रख दिये में नहीं रूट थिरी इंटू रूट थिरी एस एक्वाल टू थर्टी पिलस एच देखे श्टूरण रूट थिरी इंटू रूट थिरी होता है ठिरी बॉर है बराब थर्टी पिलस एच तो तो 3L मा Tails minus L equal to 30, 2L equal to 30, तो L equal to 15 meter, अब अपनी L आ गई, अपनको H चाहिए बटा question में, तो H क्यों होगा, L root 3, तो यहने 15 root 3 meter, अब वो अगर यही तक answer देता, तो ठीक है, अगर वो कहता है, root 3 की value यहाँ पर put कर देना, 1.73, तो यहाँ पर आपन रख दें, 1.732, तो answer आजाता है, 1.732 रखने पर, 25.98 meter, और अगर accurate चाहिए तो 26 meter is the answer, तो class 10 students question था, बहुत important question है, और जे exams में आने की 100% probability है, अगर आपको question अच्छा लगा, तो like, subscribe को, न न भूले मैं चैनल को, next video बोले देखके रही मेरा channel, thank you. जैसा आप परफने शे ज पर देखभार को,